जहिन दोस्तों मुझे पता है आप बिहार से हो और सिक्षक बनना चाहते हो बिहार से सिक्षक बनने के लिए पहले आपको B8 करना होगा तो चलिया इस वीडियो के अंदर में हम जानते हैं कि कैसे बिहार B8 परवेस परिक्षा 2024 को हम लोग पास कर सकते हैं उसकी तैयारी कर सकत थैंगे अगर आप government college से करते हो तो इस वीडियो के अंदर में डिसकाश करने वाले हैं वीडियो थोड़ी लंभी होगी 10 14 मिनट की हो सकती है लेकिन यकीन मानीए इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो नहीं देखना पड़ेगा अन तक जरूर बने रह इसके अलावा सामान नहीं जानकारी की syllabus, जो teaching learning environment है, उसकी syllabus, question किस-किस तरह के आते हैं, वो सारी चीज़ां यहाँ पर हम लोग discuss करने वाले हैं, one by one करके, तो बहुत अच्छी session होने वाली है, आप अन तक जरूर बने रहिएगा, अगर आप अन तक बने रहेंगे, तो हम आप free group से, आप कैसे join कर सकते हो, इस बारे में बताएंगे, हमारी application पर आपको कैसे previous question मिल जाएगा, पिछले पास सोरह का वो भी आपको बताएंगे, और आपको ये भी बताएंगे, कि जो हमारी paid courses है, अगर आप उससे जुड़ना चाहते हो, तो इसमें जो बड़ी offer आई हुई कब आएगा गुरू जी, तो जनवरी 2024 में आपकी form आएगी, और आपकी exam date की बात करें, तो examination कब होगा आपका, तो मार्च में आपकी examination होगी, मार्च 2024 में आपकी बिहार B8 परवेस परिक्षा की examination होने वाली है, तो आप सभी लोग तयार रही है, जनवरी में form आ रही है, औ मार्च में आपकी examination हो जाएगी, अब सवाल यहीं उठता है कि कौन कौन B8 कर सकता है, कौन कौन B8 कर सकता है, इसकी eligibility criteria क्या है, तो अगर हम इसको देखें, तो अगर आपने graduation कर रखा है, अगर आप जो है, graduation pass हो, याद रखे, appearing student जो इस बार pass इस बार third year में हैं, वो नहीं कर पाएंगे, जिनका result आजाएगा form भरने से पहले पहले तक, चुकि वहां marks डालना पड़ता है, कितने number आपके हैं, तो इसलिए जो graduation pass होगा, है ना, और graduation passed जो होगा, वो ही इस form को fill up कर सकता है, graduation pass हो with 50% marks, तो आप जो है, बिहार B8 पर विस परिशा का form भर सकते हो, लेकिन अगर आपने professional course से graduation कर रखा है, जैसे आपने support कर रखा है, आपने BBA कर रखा है, कोई भी professional course कर रखा है, इस तरह की courses है, इसमें 55% marks जो है, आपका होना ही चाहिए, ठीक है, तब ही आप जो है, यहाँ पर B8 का form भर सकते हो, अब देखे हमारे telegram group से भी आप जुड़ सकते हो अगर आप free classes वगरे चाहते हो, free PDF चाहते हो, आप telegram play store से download करने के बाद, telegram पर जाकर के आप लिखोगे, either a DHT PDF तो यह वाली telegram group मिल जाएगी, इसको जरूर जोइन कर लीजिए, यही पर आपको सारी B8 से समधी जानकारी मिलती रहेगी, यह हमारी course है, इसके बारे में हम ल इंगलिस दे सकते हो, या फिर अगर संस्कृत से आपने ग्रेवेशन क्या है, तो सिछा सास्त्री वाला जो कोर्स करना चाहते हो, तो आप संस्कृत के 15 नंबर यहाँ पर पूछे जाएगे, तो इंगलिस का अगर आप देना चाहते हो, जेंडरल B8 करना चाहते हो, तो इंगलिस पंदरा नंबर के पूछे जाएंगे, सामान हिंदी की बात करें, तो पंदरा नंबर के हिंदी पूछे जाते हैं, रीजिनिंग की बात करें, तो पचीस कोशन होता है, और पचीस नंबर के पूछे जाते हैं, जेनरल एवरनेस की बात करें, जिसको आप लोग जी इस नमबर होते हैं, इस examination के अंदर में कोई भी negative marking नहीं है, तो आप पूरनता पूरी तरह से जो है, यहाँ पर लगा सकते हो पूरे paper को, यहाँ पर marks distribution को हमने बहुत अच्छे से diagram के माध्यम से बताया है, अगर आप बड़े section पर काम करना चाहते हो, तो GK आपका एक बड़ा section है, जो 33% जो marks है, वो यहीं से आपका जाता है, इसके अलावा जो है reasoning से आपका 21% और teaching learning environment से 21% है तो GK और TLE पर बहुत अच्छा command कर लेते हैं, और हिंदी पर बहुत अच्छा command कर लेते हैं, तो यहाँ से आपका मामला जो है बन सकता है, अब आजाते हैं हम लोग यहाँ हैं यहाँ पर syllabus के उपर, syllabus को अगर हम लोग बारी-बारी से देखें, तो हिंदी के अंदर में जो कि 15 नंबर हिंदी पूछा जाता है, 15 marks का हिंदी यहाँ पर पूछा जाता है, और आसानी से आप जो है यहाँ पर 13 14 आसानी से लिया आओगे, 15 नंबर भी आसानी से ला सकते हिंदी के अंदर में क्या क्या पूछा जाता है, इसके अलावा उपसर्ग परतिये पूछा जाता है, जैसे आपको पूछेगा कि निमलिकी जो सब्द दिया है, इसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है, तो 4 options आपको दिये रहेंगे, या फिर कहएगा कि प्रो उपसर्ग लगा करके कौन सा यहां पर जो है सब्द बना है उसको आपको ढोंड़ना होगा तो उपसर्ग रहते हैं परतिये रहता है रस्चंद अलंकार से एक एक कोश्चन यहां पर देखने को मिलता है समाज से वनमाक्स का कोश्चन देखने को मिलेगा उपसर्ग परतिये से एक एक न मिल होते हैं इसके अलावा English के syllabus की बात करें तो reading comprehension में अकेले आपको पांच नंबर मिल जाता है आप वीडियो में बने रही है मैं आपको बताऊंगा अभी reading comprehension जब दिखाऊंगा 2020 का paper उसमें आप देख पाऊगे fill in the blank से question रहता है अब यहाँ पर reasoning के syllabus की बात करें तो reasoning syllabus को अगर देखें तो सैलोजिस्म जिसको नियाय निगमन कहते हैं यह पूछा जाता है statement and argument वाले chapter से यानि कथन और तर्क से सवाल पूछे जाते हैं इसके अलवा यहाँ पर इससे सवाल पूछे जाते हैं इसके अलवा इस्तिती परतिकरिया परिक्षन जिसको हम लोग situation reaction test कहते हैं उस chapter से भी आपको सवाल पूछे जाते हैं कारन इवाम परभाव से यहाँ पर सवाल होता है इसके अलवा जो analytical reasoning है वहाँ से भी परशन आपको पूछे जाते हैं अब आजाते है general awareness general awareness एक बड़ा section है आपके बिहार बिएट परवियस परिक्षा के अंदर में जहाँ पर 40 marks अकेले यह पूछता है लेकिन इसके अंदर में बहुत सारे सब topics भी हैं जो आपको गहराई से study करने की जौरत है देखे सबसे पहले आ जाते हैं हम लोग यहाँ पर general studies पहला इसका topic बन जाता है general awareness का general studies general studies के अंदर में देखो आपको क्या क्या होता है एक तो देखो इसमें आपको history पढ़ना होगा आपको geography पढ़ना होगा इसके अलबा आपको policy पढ़ना होगा quality के बाद आपको economics पढ़ना होगा economics भी यहाँ पर पढ़ना होगा क्योंकि economics के भी प्रशन इस साल पूछे गए है ना इस वीडियो के बाद एक और वीडियो आगी जिसमें trend analysis मैं आपको बताऊंगा जैसे हर एक section से हर एक topic से कितने कितने सवाल पूछे हैं पिछले पास सालों में वो हमने बना लिया है उसको भी ले करके आएंगे तो आप चैनल को subscribe कर लीजे और वो वीडियो भी आप जरूर देखेगा टेलिग्राम में हम उसकी link बगर डाल देंगे ठीक है और इस class की PDF जो है वो आपको हमारे अप्लिकेशन पर मिल जाएगा कैसे आपको प्राप्त करना है यह हम आपको अंत में बताएंगे बने रहीएगा आप इसके अलावा सामान विज्ञान की बात करें तो इसके अंदर में physics, chemistry, biology जो आता है उसी तरह से इस बार ecology से भी प्रशन पूछे गए थे इसके अंदर में basically क्या-क्या चीजें पढ़ना होता है जिसे विद्याले में जो भौतिक संसाधन है चाहे वो आपका चौक हो गया, है ना, डेश्ट बीन हो गया, ब्लेक बोर्ड हो गया, जो भौतिक संसादन है जैसे कि आपका क्लासरूम हो गया, ओफिसिस वगर हो गया, उसका किस तरह से मेनेजमेंट किया जाए ताकि सिक्षा को और बढ़ावा मिले, है ना, इससे समधित पोचे जाएगे, जो नीट है तो विद्यार्थी संबंधी मुद्य आपसे पूचे जाएगे, है ना, इसके अलवज़ा अलग-लग conditions देखरके पूचे जाएगे, विद्यार्थी और जो संबंध होता है, टीचर और विद्यार्थी का उसके बारे में सवाल होगा, मोटिव प्रिशंगा का परभंधन और इसके अलवा परिधाना ध्यापक का क्या रोल होता है विद्याले में पर बंधन करने है टीम को कैसे चलाना जाएए डिया अमाना मैं र Igja को तो बदयारु produit क्या परिपन को इसको आपको पूछ पूछे जाते हैं बहुत दीक परियावरन साकारात्मक अधिगम के तत्व होते हैं है ना इससे भी सवाल आपको पूछे जाएंगे अब आ जाते हैं लोग यहाँ पर को देख लेते हैं देखो यह कोशन है आपका प्रवेस्परिक्षा 2022 का पेपर है लेकिन अभी जो हम लोग दिसकस करने जा रहे हैं यह 23 वाला करने के लिए यह फर्ष्ट पेज 22 का था यह ताइस वाला करने के लिए जा रहे हैं तो 2023 में जो प्रश्ण पूछे हैं आप लिक सकते हो इस तरह का एक गध्यांस यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा होगा क्लियर ली मैं बस फ्रेम को यहांपर पूछा है कि Adam's and Pharisees से सवाल पूछा है sì देवेग का अर्थ क्या होता है ठीक है अब यहां पर देखे वर्तनी सुद्ध वर्तनी पूछा है जिसमें से अत्यधीक जो है वो सही होगा रस को पूछा है कि किस रस को रसराज कहा जाता है समझ रहे ना किस रस को रसराज कहा जाता है तो यहां पर देखे रस्चंद अलंक तहिंग संकर इसके अलवाद में कौन सा पर्तिये लगा हुआ है तो देख रहे हुआ किस तरह से जो जो चैप्टर हमने बताया वहीं से परश्ण पूछे जाते हैं अब आ जाते हैं यहां पर देखते हैं हम लोग रिजिनिंग का तो रिजिनिंग के अंदर में देख सकते हो पूछा जाता है यहां पर कथन दिया हुआ है और उसके नीचे चार इस्टेटमेंट दिया हुआ है कतन 1 और कथन 2 दोनों शत्य है इस तरह के प्रशन आपको पूछे जाते हैं वही पर यहां पर देखे किस तरह से आपको क्या हुआ तिर भूजाओ की पूरी एक्दम यहां यहां पर दिया हुआ और अब देख रहा होग जैसे यहां पर दिया हुआ है साथ है आपका साथ पूछा है 10 पूछा है इसके अलवाग उप्यार है फिर Ded Karma 12 और फिर कहरा है कि क्राली जगांmit क्या भरा जाए początहिगा तो आप देख रहे होकि साथ के शौबाए 8 हो रहा है आठ के बाद अगला जो है नौ हो रहा है नौ के आगे क्या हो जाएगा दस हो जाएगा तो इस तरह से यहाँ पर सरिंखला को भरने के लिए कहा गया है अब दूसरे सब्जेक्ट को अगर हम देख लेते हैं तो सामान ने जानकरी यानि जीके के अंदर में क्या-क्य पूछा गया है किस तरह के प्रशन आते हैं तो देखो यहाँ पर जीके में बड़े आरा असान असान प्रशन पूछे हैं जैसे यहां पर सिधा-सिधा पूछाए कि सरवादिक ध्यमान अस्तंधारी कौन सा होता है तो भैया डॉल्फिन होता है कीट विग्यान वह विग्य चिकनगुनिया बीमारी का कारण है तो यह वाइरस के कारण से होता है ठीक है उसी तरह से पूछा है 20 अगस्त को किस रूप में मनाते हैं सद्भावना दीवस के रूप तौर पे मनाते हैं राजी गांधी का याद में ठीक है इसके अलावा यहां पर पूछा है कि गैर बैंकि वित्तिक कंपणी जो है NBFC यह किस एक्ट के तहट चलती है यह सारे सवाल पूछे गए कि किस संस्थाने तंबाकु जहार हमारे ग्रह सिरसक रिपोर्ट को प्रस्तूत किया है तो विसुस्वास्ते संगठन ने किया है तो इस तरह के इतने अच्छे अच्छे प्रशन आप आपको यहांपर देखने को मिलेंगे अवड़ यह उड़ता है अगर आप खुछ से तैयारी करना चाहते है तो गुरुजी इमानदारी से बता दो कि कैसे हम तयारी कर दो अगर आपके पास जो भी GK वगरा की बुक है आप उसको कर लो ठीक है अन्यत्था आप जो हमारा य ये चैनल दृम सेवक टीचरस को आप सर्च करके सबस्क्राइब कर लो ठीक है है कोई तस्ट करके church को आप सबस्क्राइब कर लो ड्रीम सेवक टीचरस को और इस में डेली इविणिंग में एक ताइम हम आपको साइट कर देंगे आप यही रखो कि 6-8 के बीच में हमारी क्लास चलेगी तो डेली इविनिंग में एक घंटे की क्लास जो है अब से ले करके आपको एक्जामिनेशन तक करना है और आपका बेड़ा बहुत अच्छे से पार हो जाएगा और फ्री पीडिफ वगर जो है और क्ल 24 में बीड करने वाले हो तो इस वाले गुरूप से फटा फट जुड़ जाएगे ड्रीम से वक्ट टीचर्स वाले गुरूप से आपको टेलिग्राम पर लिखना है एड़ डिएश्टी पीडिफ और इस गुरूप से जुड़ जाएगे अब देखिए अब सीन ये आता है क अगर आपको गवर्मेंट कॉलेज चाहिए आप कोई भी चांस नहीं लेना चाहते हो और अच्छे से साफ सुतरे मन से प्रोपर वे में एक नहीं एक से अधिक टीचर से पूरी टीम से आप पढ़ना चाहते हो तो हमारी अप्लिकेशन पर पेड कोर्स भी चल रही है सबसे पहले यह एप आप डाउनलोड कर लेंगे ड्रीम से वग आई एस लिखेंगे तो यहां पर इंस्टॉल का ओप्सन आएगा हमारा इंस्टॉल है तो ओपें दिखा रहा है इंस्टॉल करके ओपें करने के बाद आपको रेजिस्टर करना है लॉग इन और रेजिस्टर का आपको 2019 से ले करके है ना आपको 2020 के पेपर है ना गिल लो आप 2019, 2021, 2021, 2022, पिछले 5 सालों का ओल जो टॉपिक्स है पांचो टॉपिक्स का जो पेपर है वो आपको बहुत अच्छे से हमने यहां पर दे रखा है इसके अलबा हमने स्लेबस वगरा फिरी में यहां पर दे रख गतर तीन चैप्टर हम फ्री कर देते है उसको आप जा करके देख सकते हूं कई बार पढहते कैप कॉर्स को फ्री भी कर देते हैं ना फ्री डेमो के तो पर कर देते है अब देखे बिहार B8 परवेस परिक्षा 2024 के लिए हमने टॉपर बैच लॉंच किया जैसा कि आपको पता है अगर आप पहले से जुड़े होंगे तो पिछले 3-4 सालों का अनुभाव है हमाई बिहार B8 परवेस परिक्षा को ले करके और साथी साथ ये बताते हैं वे खुसी ह इसको dedicated होकर के काम कर रही है अब देखो पूरी कोर्स जो है इसके अंदर में क्या-क्या मिलता है आपको full course मिल जाएगा पांचो सब्जेक्ट का जैसे आपका हिंदी है इंगली से teaching learning environment है रिजिनिंग है है ना जीके है पांचो सब्जेक्ट का full course मिल जाएगा PDF notes चोटी provide करे कोई भी chapter आपने आज पढ़ा यहां पर वेद के बारे में ठीक है रिग वेद के बारे में आपने पढ़ा या फिर आप मालो कि सिंधु घाटी सभिता आपने पढ़ा तो जैसे ही सिंधु घाटी सभिता पढ़ाई जाएगी उसके जश्ट बाद सेम डे में एक test upload हो अगर less important होगा तो 15-20 question तो जरूर होंगे उस test को आप भी लगाओगे और भारत के वो सभी बच्चे बिहार के वो सभी बच्चे जिन्होंने इस course को लिया है वो भी लगाएंगे आप उन हजारों बच्चों के बीच में हजारों हजार बच्चे के बीच में ये चेक कर सकते हो कि आपका जो particular chapter है वो कितना strong है अगर वहाँ पर 10,000 बच्चे इस course के अंदर में टेस्ट लगा रहे हैं तो आपकी ranking कितनी है आप कितने minute में इस test को solve कर पा रहे हो कौन-कौन से question गलत हुए कौन-कौन से question सही हुए जो question गलत हुए उसका सही answer क्या होगा ये भी आपको इ लेगी live plus recorded तीन से चार घंटे की पड़े classes होंगी अलग-अलग faculties अपने subject को पढ़ा रही होंगी फीस हमारा initially 2499 था हमने 999 में इसको launch किया अब ये फी और घट गई है limited offer आई हुए है 699 में चुकि यह हम introduce कर रहे थे इस वाली वीडियो को तो हमने फी को काफी कम कर दिया ह 699 कर दिया है है ना तो आप अभी और इसी वक्त जो है खरीच सकते हैं और best offer कुछ और offer अगर आई होगी तो उसके लिए ये number जो है इस पर आप WhatsApp पर high जैसे लिखोगे तो हमारी तरफ से वीडियो की links जागी वीडियो देख देख करके आप join कर लेना अगर कुछ और offer इसक नंबर पर जरूर कॉल कर लिजे WhatsApp पर पूछ लिजे आपको reply दिया जाएगा thank you so much WhatsApp कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो तो अपने दोस्तों में जरूर सेर करें और इसके अलावा हम और 5-6 वीडियो ऐसी ला रहे हैं अगले 2-3 दिनों के अंदर में जो आपके जितने सारे doubts हैं वो सारे doubts को हम यहाँ पर clear कर देंगे तो आपके क्या doubts रह गए ये comment में आप जरूर लिखें और अपने दोस्तों के साथ share करें thank you so much bye bye एक बार screenshot जरूर ले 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 आप इस course वाले section का ताकि आप इसको घर पर पढ़ सके हैं है ना चलिए thank you so much bye bye